Hello friends, welcome to cook with Soni. आज हम बनाने वाले हैं एकदम क्रिस्पी क्रंची मैदा की chakli. इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में और एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होती है ये chakli और बिल्कुल ऑयल नहीं सोक करती, एकदम क्रिस्पी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कुकर का डब्बा लिया है और उसके ऊपर मैंने एक कॉटन का रुमाल फैला दिया है। इस कॉटन के रुमाल में मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा। मैंने यहाँ पर कप का यूज़ किया है, आप किसी भी बर्तन का यूज़ कर सकते हो। अब हम इसे रुमाल की एकदम टाइट नॉट लगा लेनी है और इस आटे को हमें स्टीम कर लेना है। तो कुकर के नीचे थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके ऊपर एक स्टैंड रखेंगे, उसके ऊपर ये डब्बा रखेंगे और कुकर का गैस्केट रखेंगे। सिर्फ उसकी जो सीटी होती है वो निकाल कर पंद्रह मिनट के लिए इसे हमें स्टीम कर लेना है इस आटे को। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं, हमने आटे को स्टीम कर लिया था। तो ये देखिए हमारा आटा एकदम गुठलियाँ बन गई है इसकी, क्योंकि हमें इसे स्टीम किया था तो गीलेपन से इसमें थोड़ी सी गुठलियाँ होती है। तो मैंने इसे एक छन्नी पर डाल दिया है, उसकी जो गुठलियाँ हैं मैं हाथों से फोड़ रही हूँ। आप चाहो तो इस आटे को थोड़ा सा मिक्सी में चला सकते हो, पर यह आटा अभी थोड़ा सा गर्म है तो गुठलियाँ ज़्यादा टाइट नहीं बनी है, थोड़ी सी नरम ही है, तो मैं हाथों से इसे तोड़ सकती हूँ। तो इस तरह से मैं इसे हाथों से तोड़कर पूरा आटा जो है वो छन्नी से छान लूँगी ताकि एकदम स्मूथ आटा हमारा बनकर तैयार हो जाए। तो इस तरह से मैंने एक बड़े प्लेट में इसे रखा है और इस आटे को छान रही हूँ। जो भी ऊपर गुठली है उसे मैं हाथों से तोड़ दूँगी और फिर से इसे छान लूँगी। इसी तरह से पूरा आटा हमें तैयार कर लेना है। स्टीम करने से हमारा आटा एकदम फूल जाता है, एकदम हल्का हो जाता है। इसके लिए हमें इसमें मोयन डालने की भी ज़रूरत नहीं है। तो हमारा आटा बनकर तैयार हो गया है। हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में सबसे पहले मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर और यहाँ पर मैंने डाला है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग दो चम्मच मैंने यहाँ पर सफ़ेद तिल डाले हैं और उसी के साथ साथ एक चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन लिया है। अजवाइन को थोड़ा सा हाथों से क्रश कर कर डालेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आ जाए। अब इसे हम थोड़े थोड़े ठंडे पानी से ही गूँथेंगे। जो नॉर्मल पानी होता है उससे ही हमें इसका आटा लगा लेना है। ध्यान रखिए कि हमने इसमें मोयन बिल्कुल नहीं डाला है, क्योंकि हमने जो आटा स्टीम किया था तो वो आटा एकदम हल्का हुआ है, तो हमें स्टीम में यहाँ पर इसमें मोए मोयन डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह का आटा मैंने लगा लिया है, आप देख सकते हैं एकदम टाइट है ये। अब यहाँ पर chakli की जो मशीन आती है उसमें मैंने हमारा जो आटा है पूरा भर लिया है। इसके ऊपर का जो ढक्कन होता है उसे भी मैं बंद कर लेती हूँ।
ये मशीन आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी, आप चाहो तो ऑनलाइन भी ले सकते हो। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, उसे आप चेक कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने भर ली है। अब हम इसमें की chakli जो है बना लेते हैं। बहुत ही आसानी से एकदम क्रिस्पी chakli बनकर तैयार हो जाती है। देखिए कितनी अच्छी हमारी chakli बनकर तैयार हो गई है। इसी तरह से सारी चकलियाँ बना लेते हैं। दूसरी तरफ मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है। ये देखिए हमारा ऑयल गरम हो गया है। इसमें मैं हमारी chakli डाल देती हूँ। पहले तो ऑयल को हमें ज़्यादा गर्म कर लेना है, फिर गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए हमें इस chakli को फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, उसके बाद ही हम chakli पलट देंगे और दोनों तरफ से हमें इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। अभी तो डालते वक्त बहुत सारे बबल्स थे, जैसे जैसे chakli फ्राई होती जाएगी तो पूरे बबल्स कम हो जाते थे और हमारी chakli का कलर देख सकते हैं कितनी अच्छी बनकर तैयार हो गई है। तो इसी तरह से बाकी की chakli भी मैं बना के फ्राई कर लूँगी। बहुत ही आसान है इस chakli को बनाना और ये एक बार बनाकर आप महीनों भर के लिए स्टोर कर कर रख सकते हो। तो ज़रूर ट्राई करिए इस दिवाली ये एकदम क्रिस्पी और क्रंची कम समय में बनने वाली chakli. तो ये देखिए कितनी अच्छी बनकर तैयार हो गई है। तो मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए, तो ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.